Hello everyone, इस तरह के सेंटेंस हों अपने daily life में कभी ना कभी जरूर बोलते हैं जैसे कि मैं एकाद घंटे में पहुच जाऊंगा, वह एकाद बार उससे मिला है तुम एकाद बार लखनव गए हो, मैं एकाद घंटे में आ जाऊंगा, मैं एकाद बार दिल्ली गया हूँ गाइज इस तरह के sentence में आपने एक चीज जरूर notice किया होगा कि एकाद बार सब्द का बार बार यूज हो रहा है चलिए गाइज इस तरह के sentence को कैसे बनाते हैं हम उसके लिए structure देख लेते हैं structure sentence plus or so guys sentence किसी भी tense में हो सकता है और guys or so का मतलब होता है एकाद बार चलिए guys इसको हम example के थुरू समझ लेते हैं example मैं एकाद घंटे में पहुच जाऊंगा I will reach in an hour or so चलिए guys next example देख लेते हैं वह एकाद बार उससे मिला है he has met her once or so चलिए guys next example देख लेते हैं तुम एकाद बार लखनव गए हो you have gone to लखनव or so चलिए guys next example देख लेते हैं मैं एकाद घंटे में आ जाऊंगा I will come in an hour or so चलिए guys next example देख लेते हैं मैं एकाद बार दिल्ली गया हूँ I have been to दिलही once or so चलिए guys कुछ example अपने आप बना कर comment box में लिखिएगा hello everyone my name is Vinos Singh welcome to my channel Vinos the study center अगर वीडियो को सीखने कभी लाइए तो like, share और subscribe जरूर किजएगा ताकि हम रोज में सखेंगा